आंखों में खुशियां, लबों पे हंसी, गम का कहीं नामो निशान न हो, और आप सबको मिले इस जहां की सारी खुशियां, उस खुशी की कभी शान न हो। हर कली तुमसे खुशबू धार मांगे, आफताब तुमसे नूर धार मांगे, और तुम सौम्या जिंदगी में इतने आगे जाना कि हर कोई तुमसे तुम्हारा पता उधार मांगे।
जी। हुँ।
यकीन नहीं करेंगी, मैंने अपने हाथ से अपने सारे गार्ड भैया लोगों को टीका लगाया, उनको राखी बांधी, उनको गिफ्ट दिया।
जी।
तो यही छोटी-छोटी चीजें अनीता करती है।
हुँ। जी।
जीना है कैसे तुझको, तन्हा ना ये फैसला कर, खुशियों से भी राय ले ले, गम से भी मशवरा कर, थक कर ना बैठ जाना राहों में ए मुसाफिर, मंजिलें मिलेंगी तुझको, चलने का फैसला कर। नमस्कार, मैं हूं सौम्या शुक्ला और ये लाइंस जो मैंने अभी-अभी बोली ये किसी और की नहीं बल्कि अनीता सहगल वसुंधरा जी की हैं। इनको अगर मैं एक ऑलराउंडर कहूं तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इनकी टैलेंट की लिस्ट काफ़ी लंबी है। ये एक एंकर हैं, कवयित्री हैं, लेखिका भी हैं, एक्टिंग भी करती हैं, समाज सेविका भी हैं और बच्चे इनको प्यार से अपना संकट मोचन भी कहते हैं। अब जब मैंने इनकी इतनी सारी खूबियां आपको बता ही दी हैं तो चलिए फिर बिना देर किए स्वागत करते हैं अनीता सहगल वसुंधरा जी का। अनीता जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Aaj Ki Khabar में।
धन्यवाद।
कैसी हैं आप?
बस आप सबका आशीर्वाद है और चाहने वालों की दुआएं हैं।
जी।
बिल्कुल।
जितना मैंने आपके बारे में पढ़ा, ये तो पता चल गया कि आप हुनर का पूरा एक खजाना है।
शुक्रिया जी।
तो मैंने तो बहुत कुछ पढ़ा आपके बारे में, लेकिन पॉडकास्ट शुरू करने से पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप अपने बारे में कुछ हमारे दर्शकों को बताइए कि अभी तक आपने क्या-क्या हासिल किया है अपने जीवन में। प्लीज़ आपसे सुनना चाहेंगे हम।
अच्छा, खुद खुद की बातें खुद से ही।
खुद जी, जी, जी। <laughs>
शुक्रिया सौम्या जी। आ, सबसे पहले तो हमारा ये प्यारा सा कार्यक्रम देखने वाले हमारे जितने भी दर्शक हैं, जहाँ तक सौम्या जी की आवाज़ पहुँच रही है, आप सभी को भारत गौरव डॉक्टर अनीता सहगल वसुंधरा का प्यार भरा नमस्कार। आइए तो चलते हैं अपने सफ़र पर। जी हाँ, अनीता के सफ़र पर, जिसमें कि छोटे-छोटे कदमों से चलती हुई आज अनीता आपके उस मुकाम पर पहुंची है जहां आप उसे देखना चाहते हैं। सफ़र मेरा पारिवारिक और सफ़र मेरा इस मेहनत मेहनत का दोनों अलग है।
जी। हुँ।
तो इसमें तो ये है कि परिवार वाला तो बहुत ही सेकंड नंबर पे है। अगर आप ये वाला बात करना चाहती हैं तो मैं बताऊंगी कि मैंने कभी लाइफ में नहीं सोचा था कि मैं कुछ करूँगी, क्योंकि मैं आपको बताऊं बेसिकली मैं मैथमेटिक्स की स्टूडेंट हूँ, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ की स्टूडेंट हूँ।
हम्म। हाँ जी।
और मैथ्स लेके अगर कोई बच्चा पढ़ता है, बीएससी कर रहा है, एमएससी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, तो उसके पास वक्त नहीं बचता है, और वो भी फिजिक्स और केमिस्ट्री।
बिल्कुल।
तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मैं बाहर निकलूंगी या कुछ करूंगी, क्योंकि हमारे घर में भी, परिवार में भी दूर दूर तक कोई भी इस कला की विधा से नहीं जुड़ा हुआ है, तो इसलिए क्वेश्चन ही नहीं पुटअप होता था भाई कि हाँ क्या है, कभी सपना भी नहीं देखा था।
हम्म। हम्म।
लेकिन बस ऊपर वाले को जो करवाना होता है वो करवाता है, और ऊपर वाले से ज़्यादा कीमती आप लोग होते हैं कि जो आप अनीता को आदेश देते हैं, अनीता करती है।
वही। जी। जी।
तो बस धीरे धीरे आप लोगों ने बताते गए और हमने उसको चैलेंज लिया। ये बात मैं ज़रूर कहूँगी कि जब आप मेरे पास किसी भी प्रकार का कोई भी काम आता था, और मैं आपको बता दूं कि आप लोगों की दुआओं से किसी भी प्रकार का कोई भी काम, किसी भी क्षेत्र का, किसी भी विधा का आप अनीता सहगल से करवा सकते हैं।
हम्म।
ये अनीता आप लोगों को पूरे विश्वास के साथ बताती है।
जी।
और इसके लिए भी है कि घर में कोई भी विधा, कोई भी व्यक्ति आता था मुझसे काम के लिए, तो मैं एक्सेप्ट कर लेती थी।
हम्म।
लेकिन घर में उसके जाने के बाद यही कहा जाता था कि कभी तक ज़िंदगी में करा नहीं है, क्यों तुमने हामी भर ली भाई, क्योंकि अगला इंसान है उसको तो हंड्रेड में हंड्रेड चाहिए भाई।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
वो स्कूल का प्रोजेक्ट्स हो, और चाहे वो मेहंदी हो, चाहे आपके सॉफ्ट टॉयज़ बनाने हो, चाहे स्कूल के बच्चों के प्रोजेक्ट्स बनाने हो, या एसेसरीज बनानी हो, कुछ भी किसी भी प्रकार का।
हम्म। जी।
तो मैंने कहा उन लोगों से घर में कि मैंने कहा देखिए मेरा क्या मानना है सौम्या जी कि कोई व्यक्ति आपके पास काम लेके आया है तो अगर आपने मना कर दिया तो कहीं ना कहीं तो जाएगा ना, और कहीं जाएगा तो वो दूसरा बंदा वो काम कर सकता है, करेगा ही उसका।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो जब अगला बंदा काम कर सकता है तो वो अनीता सहगल क्यों नहीं कर सकता।
जी बिल्कुल।
तो ये सोच है अनीता की, जिसके माध्यम से धीरे धीरे आप लोगों ने मुझे बताया कि you can do, you can do, you can do.
हम्म।
तो इसलिए आई मैं कर रही हूँ, कर रही हूँ और करती रहूँगी।
जी, ओके। अच्छा, आपने एक बात तो साबित कर दी कि अ, एक महिला जो है घर जितने अच्छे से संभालती है, मंच भी उतने ही बखूबी तरीके से संभालती है। ठीक है, तो इस बारे में क्या कहना चाहेंगी?
Thank you.
पहला एक्सपीरियंस कैसा था जब आप एंकरिंग करने पहल, पहली बार मंच पर गई, वो अनुभव कैसा था, उसके बारे में कुछ बताइए हमें।
सौम्या जी, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि अनीता को सिर्फ एक ही चीज़ का शौक है और वो बचपन से शौक है।
जी।
आप पूछेंगे किस चीज़ का शौक है, तो वो मुझे है सिर्फ मेहनत करने का शौक, और कोई दूसरा शौक नहीं है इस दुनिया में मुझे।
जी, बिल्कुल। ओह! हुँ।
तो आपने कहा कि जब आपने एंकरिंग की तो आपको कैसा फील हुआ? मैं आपको सच बताऊं, मैंने तो पहली बार कभी ख्वाब में सोचा भी नहीं था, लेकिन गई मैं पहला संचालन करने के लिए, तो मुझे तो ऑडियंस दिखाई नहीं दी, मुझे तो ऑडियंस दिखाई ही नहीं दी।
हुँ। हुँ।
वहाँ पे तो सिर्फ मैं थी और ऊपर वाला था, और मैं बोल रही थी, ऊपर वाला सुन रहा था। तो बस, तो इसीलिए मैंने इस फील ही नहीं करा कि कौन सुन रहा है, कौन नहीं सुन रहा है, किसको कैसा लग रहा है, किसको कैसा नहीं लग रहा है।
हुँ।
और मैं अपनी मेहनत पूरा एग्ज़ाम दे के मैं आ गई। जब एग्ज़ाम दे के जब मैं उतरी, तब उसके बाद मैंने लोगों ने मुझे रिज़ल्ट बताया कैसा रहा क्या।
हाँ। कैसा रहा?
तो मैंने सिर्फ सुना,
हुँ।
सिर्फ सुना, क्योंकि मुझे रुकना नहीं था, थकना नहीं था और बैठना नहीं था, और मुझे चलना भी नहीं था, मुझे दौड़ना था।
हुँ। दौड़ना था। जी।
तो इसलिए मैंने सबकी बातें सुनती गई। हमेशा किसी भी कार्यक्रम में जब मैं काम करके हटती हूँ तो मैं सिर्फ लिसनिंग करती हूँ।
हुँ।
तो वो लिसनिंग होते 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 क्या हुआ कि जब आपको कुछ करने की तमन्ना होती है ना, तो आप खुद को ही निखारते हो, खुद को ही संवारते हो, खुद को ही संभालते हो।
हुँ, सही बात है।
तो यही किरदार अनीता ने अपनी अनीता के साथ किया और आज आपके सामने।
जी। जी, बहुत खूब। अच्छा, मैं ये कह रही थी कि अभी आपने हमें बताया कि आपने ग्रेजुएशन बीएससी ऑनर्स से किया, पोस्ट ग्रेजुएशन मैथमेटिक्स से किया, तो ये कविताओं की तरफ और लिटरेचर की तरफ कैसे रुख हुआ एकदम से?
सौम्या जी, मैं खुद भी नहीं जानती कि क्या है, लेकिन आपको मैं बताऊं, इस समय आप सबके आशीर्वाद से अनीता के पास 35 से ज़्यादा विधाएं हैं।
ओके।
और ये विधाएं कहाँ से आई, क्या है, मुझको खुद भी नहीं मालूम।
हुँ।
और आज भी मुझे ये नहीं मालूम है कि मुझे और क्या-क्या आता है। मुझे आदेश होता है ऊपर से तो मैं करती हूँ उस काम को, लेकिन पूरी शिद्दत के साथ करती हूँ।
और हो जाता है।
और जिस तरह से कविताओं लिखने की बात आई, तो आपको मैं बताऊं कि इतना बिजी शेड्यूल होने के बाद ना जो वक्त बचता है तो उसका इस्तेमाल करना।
हुँ।
और सबसे बड़ी बात, एक बात मेरे मन में है कि मैं बचपन से, हम लोग भी सुनते आए हैं, आपने भी सुना होगा क्या, कि ज़िंदगी में इंसान को सिर्फ एक काम करना चाहिए तभी उसको मंजिल मिलती है, है ना, कि एक नाव पे पैर रखो तभी तुम्हें किनारा मिलेगा, तभी तुम्हें सक्सेस मिलेगी।
हुँ। जी। हाँ। अक्सर कहते हैं कि दो नाव पे सवारी करने वाले लोग डूब जाते हैं, हाँ, कुछ नहीं कर पाते हैं।
ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाते हैं, कुछ नहीं कर पाते, उन्हें सफलता नहीं मिलती है, उनको मंजिल नहीं मिलती है, इसलिए तुम नहीं कर सकते हो, इसलिए एक नाव पे। तो बस वही हमने फिर हम, मैंने सोचा कि नहीं, दुनिया में सारे लोग करते हैं, तो अनीता हमेशा से था कि अलग हटके, क्योंकि मैं आपको बताऊं जब से हमने आँख खोली है, जब से मैंने क्लास फर्स्ट सेकंड में, तो मैंने कभी भी मैंने मेरा दो डंडा नहीं आया, यानी कि मेरे को कभी सेकंड पे नहीं आई।
ओह!
तो हमेशा मेरे को मतलब फर्स्ट तो खाली ऐसे ही आता कि खाली किताबें दे दी और खाली फॉर्म भर दिया तो फर्स्ट तो आना ही आना है।
हाँ, हाँ, हाँ। जी। हुँ।
तो मुझे फर्स्ट नहीं आना होता था, मुझे टॉप करना होता था।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो वही वाली बात है कि मैंने यही सोचा कि मैंने कहा कि नहीं अनीता, लोग ये प्रोवर्ब कहते हैं, ये कहावत कहते हैं कि एक बार में एक इंसान एक ही काम कर सकता है, इसको तो मुझे तोड़ना है, गलत साबित करना है।
गलत गलत साबित। जी।
तो जब मैंने शुरू करा तो उसके बाद भी लोगों ने मुझे सुनाया, नहीं ज़िंदगी में एक काम करना चाहती हो तो पहले करो, या तो फिर नौकरी कर सकती हो, या तो फिर घर संभाल लो, या तो फिर ये कर लो।
हाँ।
तो बताया ना जैसे कि लोगों ने मुझे बहुत कुछ कहा, लेकिन
अच्छा, अक्सर देखा गया है महिलाओं के साथ ये ज़्यादा होता है, या तो घर सँभाल लो या तो बाहर नौकरी कर लो।
और नौकरी कर लो, नौ, और उसके बावजूद भी कि जैसे कि अब जैसे मैंने कहा कि मैं बच्चों के स्कूल के प्रोजेक्ट्स भी बनाती हूँ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, Science वगैरह के, खाली मेरे पास सब फ़ोन आ जाते हैं, टॉपिक्स आ जाते हैं, वो सब मैं लिखना वगैरह सारे सबको।
हाँ। हुँ। हाँ, जी।
तो बस वही वाली बात है, एक काम करो, एक काम करो, ज़िंदगी में कुछ कर नहीं पाओगी, दो नाव पे पैर। लेकिन नहीं, मैंने जो ठाना तो ठाना, मैंने कहा नहीं ये काम तो मैं करके दिखाऊंगी कि एक बार में एक इंसान अगर चाहे, उसके मन में जुनून है, कुछ करने की तमन्ना है, तो you can do everything in this world, nothing is impossible.
तो कर ji.
तो आप कुछ भी करके दिखा सकते हो अगर आप करना चाहते हो।
हुँ।
तो बस अनीता ने जो है भीड़ से अलग हटी, उसने बीड़ा उठाया और आज आपके सामने। इसीलिए जो आप कह रही हैं ना कि अभी आपको और क्या करना है, मुझे खुद भी ये करके दिखाना है, वो ना जोड़ने जाना, जोड़ने जाना, जोड़ते जाना है उसमें।
हुँ।
तो मेरी पढ़ाई, पढ़ाई के बाद जो वक्त बचा तो मुझे लगा कि नहीं, थोड़ी सी इस विधा को भी टच करा जाए।
जी। हाँ, बिल्कुल।
तो मैंने फिर साहित्यकार के रूप में, कवित्री के रूप में शेरो शायरी तो मैं करती ही करती थी, वो सब भी थी।
जी।
मैंने कहा चलो अनीता जो है, तो इस समय मेरी छः किताबें बिल्कुल इस समय प्रिंट हो रही हैं और एक मेरी आपके सामने ही थी, नया सवेरा कहानियों की, और साल भर में एक बार फिर से मैं आपके साथ होंगी अपनी पचास किताबों के साथ।
ओके। जी। हाँ, हाँ। जी।
जी हाँ, बस आशीर्वाद, दुआएं हमारे सारे चाहने वालों की।
अच्छा, अभी आपने कहा कि आप बच्चों के प्रोजेक्ट्स में भी उनकी मदद करते हैं। मैंने पढ़ा कि कोई बच्चा जैसे बीमार है, बुखार है, तो उसके होमवर्क कराने में भी आप मदद करती हैं।
बिल्कुल
तो आपको बच्चों का संकट मोचन आप <chuckles> जी, आप कहलाने लगी।
कहा जाता है। जी।
तो कभी ये नहीं लगा जैसे आजकल लोग कहते हैं कि हर चीज़ में हाँ नहीं करना चाहिए, ना करना सीखो, ना करना सीखोगे तभी समाज में आगे बढ़ोगे। तो कभी ये चीज़ महसूस हुई आपको कि हमें मुझे ना करना भी सीखना चाहिए? क्या कहना चाहेंगी आप?
नहीं नहीं सौम्या जी, ये तो आपने बात करी, ये तो कॉमन सी बात है, लेकिन अनीता सहगल ने सिर्फ इसलिए ना नहीं कही और ना कहना चाहती है मरते दम तक, क्योंकि ना कहने वाले हमारे समाज में बहुत सारे लोग हैं।
जी। जी।
तो जो सारे लोग काम करते हैं वो अनीता सहगल नहीं करती है।
जी।
तो इसलिए अनीता हमेशा लोगों की भीड़ से हट के अलग चलना भी चाहती है, अलग करना भी चाहती है और अलग पहुंचना भी चाहती है।
हुँ। जी।
इसीलिए मेरी डिक्शनरी में ना नहीं है, ना अपने लिए ना दूसरों के लिए।
ना <laughs> जी, बिल्कुल। हुँ।
कभी भी किसी भी समय कोई भी आप काम करा लीजिए, मैं बच्चों को क्लासेस वगैरह भी लेती हूँ, यस, तो उनके भी फ़ोन कॉल्स आते हैं कि सबके पढ़ने के बाद सबका सिलेक्शन भी हो गया है।
बिल्कुल तैयार।
तो मैं आपको बताऊं सौम्या जी, वो लोग परदेश में हैं, जॉब कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अगर कोई प्रॉब्लम्स होती है, मैं आपको सच बता रही हूँ, कॉल्स आती हैं, अनीता मैम ये प्रॉब्लम है, ये है, वो है, तो इतना अच्छा लगता है, फिर उसका भी समाधान होता है कभी भी।
हुँ। हुँ।
और मैंने, मेरे लिए ये जाना जाता है कि अनीता मैम का फ़ोन 24 घंटे खुला रहता है।
जी।
जैसे एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, रात में बच्चे पढ़ रहे हैं, मैंने सबको कहा है, जिसको मैं क्लासेस लेती हूँ, नहीं भी लेती हूँ, तो एक बच्चे से दूसरे बच्चे तक माउथ टू माउथ एडवर्टीजमेंट होता है।
हुँ। हुँ, हुँ।
आप यकीन नहीं करेंगे, मैं किसी को नहीं जानती। रात में 1 बजे 2 बजे फ़ोन कॉल्स बजते हैं, फिजिक्स में ये प्रॉब्लम है, Science में ये प्रॉब्लम है, मैथ्स में ये प्रॉब्लम है, हिंदी, खाली Science सब्जेक्ट नहीं, आप मुझसे संस्कृत, हिस्ट्री, ज्योग्राफी आप कुछ भी पढ़वा सकती हैं।
हुँ। जी।
तो इसलिए सारे बच्चों की खुली किताब हूँ, खुला मंच है, खुला फ़ोन है, कभी भी किसी भी समय कोई भी अपनी प्रॉब्लम्स को पूछ सकता है।
जी। जी। आपकी इतनी सारी बातें सुन के ये तो पता चल गया कि सरस्वती देवी का आपके ऊपर पूरा-पूरा बहुत सारा आशीर्वाद है। लेकिन फिर भी आप इतना सब कुछ एक साथ कैसे मैनेज करती हैं?
सौम्या जी, इस बात का ये क्वेश्चन तो अगर मैं आपको बताऊं तो मैं मैथमेटिक्स की स्टूडेंट हूँ, तो अगर मैं इसकी गिनती करूँ तो ये इन्फिनिटी हो चुका होगा।
जी।
<laughs> इतने सारे लोगों ने पूछा है कि ये भी एक अनीता की ज़िंदगी में एक रिकॉर्ड बन चुका होगा कि अगर मैं इसको जोड़ूं कि अगर जिसने ये क्वेश्चन पूछा है अगर उसके नाम लिखना शुरू कर दूं ना तो उसकी भी एक किताब बन जाएगी, वो भी एक रिकॉर्ड बन जाएगा।
हाँ। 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 हुँ। जी।
<laughs> मुझे किताब लिखनी नहीं पड़ेगी। सच में सारे लोग यही पूछते हैं कि आप कैसे हैं, तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी।
हुँ।
आप भी महिला हैं, मैं भी महिला हूँ।
जी। हुँ।
कोई भी हो, महिला हो या पुरुष हो, जिंदगी में कुछ करने के लिए सबसे पहले आपका पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
50 बीमारियों का नहीं, 500 बीमारियों का नहीं, 5000 बीमारियों का नहीं, 5 लाख से ज़्यादा जो बीमारियां होंगी पूरी दुनिया में, उसका सिर्फ एक इलाज है, आपका सकारात्मक होना।
हुँ।
और अगर आप पॉजिटिव हैं तो आपके पास वक्त भी होगा, जिंदगी भी होगी।
जी। हम्म।
आप कुछ भी करने के लिए आप इतना तैयार रहेंगी हमेशा कि आपको लगेगा कि अरे ये वक्त मैं कैसे इस्तेमाल करूं। उस वही एक सीक्रेट है अनीता के लिए कि मैं हमेशा पॉजिटिव रहती हूँ।
हम्म। जी।
हमेशा मैं लोगों से भी ये कहती हूँ कि आधा गिलास भरा देखो, तुम, तुम किस्मत वाले हो कि तुम्हारे पास थोड़ा तो पानी है।
हम्म, खाली मत देखो। हम्म।
पानी का मतलब सिर्फ पानी नहीं, पानी का मतलब जिंदगी में ऊपर वाले के दिए हुए संसाधन।
जी।
तुम्हारे पास इतना है कि तुम खुद खा लेते हो, अपने परिवार को संभाले हो। तुम्हारे पास इतना है कि तुम घर जाके सुकून से बैठते हो। तुम्हारे पास इतना है कि तुम्हें दूसरों के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ता।
जी।
तुम्हारे पास इतना है कि तुम बीमार नहीं हो, डॉक्टर के पास नहीं जाना होता।
हम्म।
और क्या चाहिए?
जी।
क्या धनवान उसी को कहा जाता है कि बैंक बैलेंस इतना ज़्यादा हो लेकिन डॉक्टर के पास रोज जाना हो?
हम्म। बिल्कुल।
तो मेरी सोच थोड़ी अलग है, बस उसी का ही परिणाम है जो मैं थोड़ी बहुत मेहनत आपने कहा इतना कर लेती हैं, लेकिन आपको पता है इतना करने के बाद भी अनीता के पास वक्त है और आज मैं आपके पास हूँ।
हम्म। <laughs> जी बिल्कुल।
<laughs>
अच्छा, आप जो है खुद के लिए तो इतना समय निकालती हैं, दूसरों के लिए भी वक्त निकालती हैं, ज़रूरतमंदों को, बुजुर्गों को, बच्चों को, सबकी मदद करती हैं।
जी। जी।
महिलाओं के लिए भी आपने एक संस्था ग्लोबल क्रिएशन, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये महिलाओं के लिए ही है, इसके बारे में कुछ हमें बताइए कि इसकी इंस्पिरेशन कहाँ से मिली, किस लिए, क्या संस्था का क्या काम है?
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए, जैसा कि आपने बताया ग्लोबल क्रिएशन, अब मुझे अपने काम के लिए, जैसे आप जानती हैं, मतलब कि काम के लिए भी क्या है, जहाँ भी आप भी रहते हैं, हम भी रहते हैं, अपने आसपास के परिवेश को हम देखते हैं, कहानियाँ, बातें सुनते रहते हैं औरतों की, बच्चों की, ये है वो है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो ये सब सोचते हुए ना मैंने एक अपनी सामाजिक और सांस्कृतिक संध्या जिसका नाम है ग्लोबल क्रिएशन, उसका मैंने उसकी स्थापना की।
जी।
मैं उसके संस्थापिका अध्यक्ष भी हूँ। और आपको मैं बताऊँ, ये भी वन मैन शो ही है।
ओके।
मतलब कि संस्था में को मैं अकेली फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली सब मैं अकेले ही करती हूँ। इसलिए नहीं कि अनीता सहगल बोली, मैं सिर्फ इसलिए कि अगर मैं किसी और के ऊपर निर्भर हो जाऊंगी ना तो आप काम नहीं कर सकते।
हम्म। ये बात तो हो जाती है।
और काम कर सकते हो लेकिन दिल से काम नहीं कर सकते, और अनीता को दिल से काम करना है, तो इसलिए ये मैंने संस्था है।
हम्म। हम्म।
और आपको बजाऊं, बताऊं, मैं बुजुर्गों का वृद्धाश्रम उसको मैं देखती हूँ, लड़कियों के अनाथ आश्रम है, बच्चे हैं छोटे वाले हैं, लड़कियों का अलग होता है, छोटे बच्चों का अलग होता है।
जी। हम्म। हम्म।
और इसी के साथ साथ आपको मैं बताऊं, आसपास के जितने भी गरीब वगैरह हैं, और इन्हीं सबको देखते हुए आप कहेंगे ये बात नहीं बतानी चाहिए अनीता को, लेकिन मैं ऑडियंस को भी बताना चाहूँगी कि घर परिवार में पूरा घर भर है, जानने वाले होते ही हैं, सबके घर में कपड़े छोटे हो जाते हैं, ऑब्वियस सी बात है सबके घर में होते होंगे।
हम्म। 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 जी।
तो जब भी मैं किसी के घर जाती हूँ, दोस्तों यारों के यहाँ या रिश्तेदारों के यहाँ किसी के यहाँ, तो सबको पता है कि अब बात होते होते तो अब सबको ये पता चल गया है कि अगर घर में जो भी चीज़ वेस्ट मटेरियल की है, जो हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, वो भैया भर के अनीता तक पहुँचा दो।
हम्म। जी। जी।
तो अनीता तक पहुंचा दिया जाएगा, अनीता वहाँ से सब कुछ जो करना होता है करती है। तो आज की तारीख में कभी भी किसी के घर घर चली गई तो बात अलग है, रिश्तेदारों में लोग फ़ोन करके अनीता जी हम सामान देने आ जाएं, तो सोचिए अब वो सामान मेरे पास आता है, मैं उसको अपने हिसाब से अपने करके मैं पूरी दुनिया में उन लोगों का भी दुआएं, मैंने कहा आप लोग दो दुआएं तो आप ही की जाएंगी ना, तो खाना पीना ये वो तीन चार मैं अपने हिसाब से, तीज हो चाहे त्योहार हो।
<chuckles> जी। हुँ। हुँ। जी, बिल्कुल।
आपको मैं बताऊं एक छोटी सी बात, अभी रक्षाबंधन आई थी, मैं सोसाइटी में रहती हूँ, मेरे कोई भाई नहीं है, तो मैं ऐसे सवेरे बैठी हुई थी, 9-10 बज गए।
हुँ। हुँ। ओके।
फिर मुझे लगा कि नहीं अनीता, न, हर उसमें सेक्टर उसमें टावर में गार्ड होते हैं, होते हैं, गेट पे भी बहुत सारे होते हैं, 2 गेट होते हैं तो बैकवर्ड में भी होता है भाई, क्लब में भी, सभी जगह होते हैं गार्ड, हर हर में होते हैं।
एक गार्ड होता है, जी। हुँ। हाँ। हर विंग में एक गार्ड। हुँ।
तो मैंने सोचा अनीता, अचानक से मैं उठी तो मैंने घर में सर से बात करी, मैंने कहा, कह रहे क्या हुआ, मैंने कहा कि मैं राखी बांधना चाहती हूँ। कह रहे किसको, मैंने कहा कि पूरे सोसाइटी के गार्ड को।
हुँ।
तुरंत फ़ोन करा मैंने, तुरंत उनके हेड से बोला, मैंने कहा कि क्लब में जो है जो है सारे गार्ड को आप बुलाइए।
बुला लीजिए।
सारों को बुलाया गया, मैंने उसका इंतज़ाम किया है, राखी, गिफ्ट, ये वो, मिठाई वगैरह, फल वगैरह।
हुँ।
आप यकीन नहीं करेंगी, मैंने अपने हाथ से अपने सारे गार्ड भैया लोगों को टीका लगाया, उनको राखी बांधी, उनको गिफ्ट दिया।
जी। उनको कितनी खुशी हुई होगी कि त्योहार पे वो अपने घर नहीं जा पाए और आपने उनको राखी बाँधी। नहीं, हम समझ सकते हैं कि उस टाइम आपको क्या फ़ील हो रहा होगा और उन लोगों को क्या फ़ील हो रहा होगा। जी, बिल्कुल।
तो यही छोटी छोटी चीज़ें अनीता करती है।
हुँ। जी। नहीं तो इसका ढेर सारा आशीर्वाद भी आपको मिलता है कि आप इसको लगातार कर रही हैं इतने सालों से और किसी चीज़ के लिए आपने मना नहीं किया कभी किसी को और वो होता चला गया। और अ, आप आपको मतलब डॉक्टर apj abdul kalam जी से भी सम्मान मिला है। हर किसी को सौभाग्य नहीं प्राप्त होता है हमें।
बहुत सारे ऐसे किस्से हैं जो कि लोग भर भर की दुआएं देते हैं।
हुँ।
आज भी मेरा घर हमेशा, मैं कभी कुंडी नहीं लगाती, किसी को पानी चाहिए अनाउंस कराई, जिसके कोई खाना नहीं लाया हो, पानी नहीं लाया हो, किसी की तबीयत खराब हो गई, दरवाज़ा खटका के मैम पानी, मैम दवाई, मैम खाना, मैम ये कुछ।
जी।
मैं नहीं करने वाली, ऊपर वाला करवाता है तो करती हैं आप, नहीं तो ऐसे तो किसी इंसान से 5 रुपए मांग के देख लीजिए, उसके उसके टिफिन से एक गस्सा खा के देख लीजिए, दोबारा वो आपके बगल में नहीं बैठेगा दूसरे दिन, क्योंकि ये तो खाती है मेरा खाना।
जी। हाँ, बिल्कुल। हुँ। हाँ, जी, बिल्कुल। हुँ। सही कह रही हैं आप। समाज में वैसे आप लोगों आप जैसे लोगों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो दुर्भाग्य है हमारा कि नहीं है ऐसे लोग।
नहीं, ऊपर वाला भेजता है, वो नहीं नीचे उतर पाता है तो अपने रूप में वो किसी ना किसी को भेजता है।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसी में शायद कहीं ना कहीं लोग यही कहते हैं कि अनीता सहगल है।
हुँ।
आदमियों को तो छोड़िए, जानवरों जानवरों तक की सेवा करती हूँ। रात में कुत्ते, बिल्ली, गैया, भैंस जिनके हाथ टूट जाते हैं, पैर टूट जाते हैं, बच्चे पैदा करती हैं, दूध वाले से दूध लेके उनको दूध पिलाना, वैक्सीनेशन कराना, उनको ये करना वो करना, अलग अलग तरीके से उनकी सेवा करना, उनकी वो करना।
जी। हुँ। अच्छा, अभी जो मैंने बात बोली कि आपको डॉक्टर apj abdul kalam जी ने सम्मानित किया, हर किसी को सही में वो सौभाग्य नहीं प्राप्त होता है।
जी। नहीं मिलता है, नहीं मिलता है।
क्या अनुभव था आपका उस टाइम, कैसा लगा आपको?
आपको मैं बताऊं सौम्या जी कि ये क्षण मेरी जिंदगी के कीमती नहीं, बहु कीमती नहीं, बेशकीमती क्षण है।
जी। जी।
वाकई में इंसान कहता है कि पूरी जिंदगी उसको कुछ एक ऐसा मिलता है जिससे कि वो उस अपने मानव जीवन को सार्थक सिद्ध कर लेता है।
हम्म।
तो ये ऊपर वाले की देन है, पूरी किसी की पूरी जिंदगी बीत जाती है, उसको कुछ नहीं मिल पाता है।
हम्म, सही कह रही हैं आप।
तो आपको मैं ये किस्सा बताना चाहूँगी कि मुझे माननीय राष्ट्रपति जी के लिए apj abdul kalam जी के कार्यक्रम के संचालन के लिए मुझे बुलाया गया था कि अनीता तुम्हें आके होस्ट करना है।
ओके। हम्म।
मैंने कहा कि ठीक है। मैं अपने जैसे जैसे मैं काम करती हूँ, आप मैंने आपसे क्या कहा कि मैं जब काम करती हूँ तो फिर मैं सिर्फ काम ही करती हूँ, बस पूरे शिद्दत से करती हूँ।
हाँ, हाँ। जी। हम्म। जी।
तो मैं पूरे दिल से, तमन्ना से, पूरी मेहनत मशक्क़त से मैं उस दिन ऑन द स्टेज प्रोग्राम कर रही थी। प्रोग्राम कर रही थी तो आपको मालूम ही है जब राष्ट्रपति जी वगैरह लोगों के जब मंच बनते हैं तो वो दूर बनते हैं, एंकर के अलग होते हैं भाई, बैठने वालों के अलग, भाई सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से होगा ही भाई, तो चलिए तो अच्छी बात है।
हाँ। जी। हम्म। हाँ।
मैं अपना काम कर रही थी, बोलते बोलते कार्यक्रम शुरू हो चुका था, मीडिया थी, सारे लोग थे, ऑडियंस। तब आप समझिए जब राष्ट्रपति जी हैं तो पूरी दुनिया होगी ही होगी।
जी, जी, जी।
तो मैं बोल रही थी तो इतने में पीछे से मुझे किसी ने ऐसे थपथपाया, क्योंकि वहाँ बहुत सारी भीड़ थी, उनके बाउंसर थे, उनके सिक्योरिटी गार्ड थे, वो सब थे, वो सब तो वहीं पे थे हमारे पास।
हाँ।
तो उन्होंने किसी ने पीछे से थपथपाया, तो मैंने कहा कि इतनी सारी भीड़ है, किसी ने हाथ लग गया होगा।
हाँ।
मैंने कुछ नहीं कहा कि मुझे काम करना होता है। फिर थोड़ी देर के बाद किसी ने मुझे ऐसे करा, तो मैं तो बोल रही थी, मैंने कहा बोलते बोलते फिर तब भी मैंने ऐसे देखा तो वही सब सिक्योरिटी वाले खड़े हुए थे, तो मैंने कहा कुछ होगा। लेकिन जब उन्होंने एक दो बार ऐसे करा तब फिर मैंने, मैंने कहा पीछे, मैंने कहा जी भैया बताइए। कह रहे कि मैम आपको वहाँ मंच पे बुलाया जा रहा है।
हम्म।
अब आप सोचिए सौम्या जी, मैं यहाँ पे बोल रही हूँ, मीडिया पूरी खड़ी है, ऑडियंस पूरी बैठी हुई है, एडमिनिस्ट्रेशन पूरा है, और मेरे को पीछे से आवाज़ आती है कि मैम आपको बड़े वाले मंच पे बुलाया जा रहा है।
हम्म।
अब आप सोच लीजिए कि मेरे ऊपर क्या बीत रही होगी।
हम्म।
मैंने अपने अंदर अभी तक जितना प्रोग्राम किया था, मैंने अपनी सीडी रिवर्स घुमाई।
कि कुछ गलती तो नहीं हो गई?
मैंने कहा अनीता कुछ गलती तो नहीं हो गई।
हाँ।
मतलब सिर्फ अपनी जगह से उस मंच तक जाने में मैंने सौ बार अपनी सीडी को रिवर्स करके सोचा अनीता क्या गलत हुआ, क्या नहीं हुआ, अब क्या होने जा रहा है, प्रोग्राम होता जा रहा हो, तुमको बुलाया जा रहा है वहाँ पे, जरूर तुमने कुछ ऐसा करा है आज।
इतना बड़ा प्रोग्राम है, क्या गलत हुआ?
मैंने कहा कि ठीक है। फिर मैं गई तो इधर मतलब कि सारे सिक्योरिटी वाले बीच में मैं और मैं जैसे लग रहा था कि मुझे फांसी के लिए से नहीं बुलाया जाता है कि आपको बुलाया जा रहा है। तो मैं भैया डरते डरते गई और वहाँ पे गई तो मंच के नीचे वो लोग रुक गए और मुझे मंच पे अकेले भेज दिया गया कि आप जाइए।
हाँ। हाँ।
और मंच पे मुश्किल से सात आठ लोग थे क्योंकि राष्ट्रपति जी के साथ तो ज़्यादा लोग बैठते नहीं हैं।
हुँ। ज़्यादा लोग, जी। हुँ।
मैं गई वहाँ पे, मैं खड़ी रह गई, खड़ी रही वहाँ पे किनारे पे। तो जब किनारे पे खड़ी हो गई तो भाई कोई बोलने ही वाला नहीं था मुझे, तो मैं थोड़ी ना किसी से बात करती। और थोड़ी देर के बाद मतलब उनके भी मंच पे तो पोडियम होता ही है क्योंकि सर बोलेंगे, राष्ट्रपति सर भी तो उद्बोधन करेंगे, तो उनके लिए अलग से जो होता है।
हाँ। हुँ, हुँ, हुँ। बोलेंगे।
तो उनके पोडियम पे अचानक से आवाज़ आई कि आज हमारे बीच में जो काम बोल रही हैं, जो उद्घोषिका हैं, वो ये हैं वो है, जैसे आपने मेरे बारे में बताया, तो आज उनको जो है हम सम्मान देना चाहते हैं।
हाँ।
तो मैंने कहा होगा भाई, होता नहीं है जैसे कि हाँ भाई कोई मेहनत कर रहा है तो चलो सम्मान।
हाँ।
कह रहे नहीं, आज जो है हमारे बीच में जो हमारे मुख्य अतिथि जी आए हुए हैं,
हुँ।
हमारे मिसाइल मैन, मैं doctor A P J Abdul Kalam ji, उनके कर कमलों के माध्यम से आज अनीता सहगल को जो है उत्तर प्रदेश का बेस्ट एंकर का अवार्ड दिया जा रहा है।
हुँ। सम्मानित किया जाएगा। हुँ।
आप सोचिए, इतनी बड़ी बात, मेरे को तो कानों पे विश्वास ही नहीं हुआ।
उस टाइम।
अरे मुझको बताया थोड़ी ना गया था कि तुम्हें दिया जा रहा है, और सिर्फ इकलौता अवार्ड था वो,
हाँ, वो एकदम से हो गया। हुँ। हुँ।
उसके साथ किसी छोटे मोटे और भी अवार्ड जैसे होते नहीं कि किसी को दिया, वो नहीं दिया, खाली मुझे बुलाया गया।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो मेरे को लगा कुछ अजीब सी बात है।
हुँ।
तो फिर बुला के फिर आगे लगे, फिर apj abdul kalam जी ने, मैं आपको स्नैप्स दिखाऊंगी आप अगर देखेंगी तो, मतलब कि मैं उनके पास गई तो उन्होंने पहले तो मेरे को देखा, फिर उसके बाद उन्होंने पहले मुझसे बात करी कि तुम कौन हो क्या हो, मैंने बताया वगैरह सब, करे Education, फिर मैंने बताया फिजिक्स केमिस्ट्री Science की।
हाँ। हुँ। खुश हो गए एकदम वो।
अरे वो तो बहुत खुश हो गए कि मतलब बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए।
<laughs> हाँ, मैथमेटिक्स Science के स्टूडेंट। हुँ।
और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वो भी उनका उनका भी चहेता सब्जेक्ट वही था।
हाँ, वही इसीलिए इसीलिए कह रही हूँ मैं।
इतने ज़्यादा खुश हो गए वो। और फिर उसके बाद उन्होंने इतने में उनके पास उनके सिक्योरिटी गार्ड ने किसी जो भी थे मंच पे, उन्होंने उनके कान में कुछ कहा।
हुँ।
तो कहा तो भाई मैं तो खड़ी थी, मेरा हम लोगों का फ़र्ज़ ही नहीं बनता कि भाई हम लोग तो खड़े।
हुँ। हुँ।
तो कुछ कहा, वो बैठे हुए थे, मैं खड़ी थी, सर बैठे हुए थे, मैं खड़ी थी। तो उनके सर पे, हाँ उसके उनके सर पे किसी ने पीछे से आके कुछ कहा, तो वो ऐसे बैठे हुए तो कहते हैं कि सुना है कि तुम शेरो शायरी भी करती हो।
बातचीत हो रही थी। हुँ।
अब बताइए, मतलब आप यकीन नहीं करेंगी, मेरी और सर की कम से कम 15-20 मिनट तक वो मुझसे बात करते रहे ऑन the स्टेज.
हुँ। उसी मंच पर। हुँ।
और आप यकीन नहीं करेंगी, वो फिर खड़े हो गए, उन्होंने मुझसे बराबर से बात करी। आप फ़ोटोज़ देखिए पल के उस झड़-झड़ के और सामने मीडिया परेशान पूरी दुनिया की बात कौन-सी हो रही है, थोड़ा-सा कुछ मिल जाए तो टीआरपी बढ़ जाए, मतलब ऐसे होता नहीं है।
हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
आप भी ख़ैर मीडिया हैं, मतलब ये नहीं कहना चाह रही हूँ, मैं एक बात बताना चाह रही हूँ कि सभी को क्यूरियोसिटी होती है भाई कि क्या लेकिन वो इतनी धीरे-धीरे सबसे तो फिर उन्होंने कहा कि पता चला कि तुम्हें अब क्योंकि वो भी शेरो-शायरी तो वही करते थे वही, क्योंकि वो थे ही इसी उससे क्षेत्र से।
जी, जी। हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, हाँ, वो फैक्ट है। हुँ। हुँ।
उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट करी, मैंने कुछ कि सुनाओ।
हुँ। हुँ।
अब आप सोचिए राष्ट्रपति जी के लिए
हाँ।
मतलब मैं तो बिल्कुल डीप ब्रीथिंग भी ले रही थी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था।
<laughs> हुँ।
कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था मेरे ऊपर, कुछ भी नहीं होता, मेरे हाथ पैर अभी भी देखिए एकदम ठंडे हैं बिल्कुल इस समय बताते हुए।
हुँ।
तो ये बात होती है, फिर मैंने उनको बोला, फिर बताया, फिर उन्होंने मुझे अपने हाथों से सम्मानित किया, फिर अपने साथ बगल में खड़े होके मेरी फ़ोटो मतलब मेरे से खिंचवाई, वो सब करी। इतना सम्मान मिलने के बाद मैं फिर से अपनी जगह पे आई, फिर मैंने अपने कार्यक्रम का संचालन किया। तो नहीं, मैं शब्द तो है ही नहीं, अगर मैं बताना चाहूँ तो बहुत बड़ा किस्सा है ये, बहुत बड़ा किस्सा है। और मैं वाक़ई में धन्य क्या ऊपर वाले की दुआएँ हैं कि उन्होंने लेकिन आज
जी। मतलब ये एक बिल्कुल ऐसा एक्सपीरियंस है जो कभी नहीं हुँ।
ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंस है, बहुत सारे एक्सपीरियंस है कि मतलब कि गवर्नर सर लोगों के हाथों भी बहुत सम्मानित हैं, सबके हाथों सम्मानित हैं, लेकिन बहुत, बहुत, बहुत सारे किस्से हैं और आज आपके आशीर्वाद से 2500 से ज़्यादा अवार्ड हो चुके हैं।
हुँ। ओह!
लेकिन सौम्या जी, ये मेरी अभी शुरुआत है।
बिल्कुल। अभी तो मंज़िल बाकी है।
जी, 35 से ज़्यादा विधाएँ हो चुकी हैं, 45 से ज़्यादा डिग्रियाँ हो चुकी हैं और 8-10 हज़ार से ज़्यादा मेरे संचालन हो चुके हैं, 100 से ज़्यादा फ़िल्में हो चुकी हैं और भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स हो चुके हैं।
जी। हुँ। जी। जी।
लेकिन आपको मैं बताऊँ, अभी वाकई में शुरुआत है। अनीता का ये पहला कदम है और अभी बहुत कुछ करना बाकी है।
जी, जी।
जी।
आप कविताएँ भी लिखती हैं?
हुँ।
शायरी भी लिखती हैं?
जी, शेरो शायरी भी लिखती हूँ।
तो कुछ जो आपकी फ़ेवरेट रही हों, 2 लाइनें हम भी सुनना चाहेंगे आपसे आज। <chuckles>
मैं आपके लिए सुनाती हूँ, हैं?
जी।
सौम्या जी के लिए, जैसे कि आप सुन रहे हैं सौम्या जी कितने प्यार से बातों के माध्यम से ही किसी भी इंसान की ज़िंदगी के उस तहकीकात तक पहुँच जाती हैं जहाँ पर खुद भी बंदा नहीं पहुँच पाता है। उनकी प्यारी सी मुस्कान बहुत ही प्यारी है। तो मैं आपके लिए बस ये कहना चाहूँगी कि हर कली तुमसे खुशबूदार मांगे, हर कली तुमसे खुशबूदार मांगे, आफताब तुमसे नूर उधार मांगे।
हुँ। ओह my God! Thank you, thank you so much.
हर कली तुमसे खुशबूदार मांगे, आफताब तुमसे नूर उधार मांगे, और तुम सौम्या जिंदगी में इतने आगे जाना कि हर कोई तुमसे तुम्हारा पता उधार मांगे।
जी। हुँ। ओह! Thank you so much, thank you Anita ji, बहुत ही प्यारा था ये वाक़ई।
तो इस तरह की मेरी शेरो शायरियाँ होती हैं।
<laughs> जी।
जो कि ज़िंदगी में इंसान को मेहनत, लगन, परिश्रम, कुछ इंस्पायर, हौसला अफ़ज़ाई से बड़ी हुई होती हैं, ज़िंदगी से होती हैं, सुख से, दुख से।
हम्म।
ये विधा होती है, ये सब्जेक्ट होता है मेरी शेर व शायरी का।
जी। जी, बिल्कुल।
क्योंकि प्यार मोहब्बत के लिखने वाले तो बहुत बड़े हैं।
जी, <laughs> सही कह रही हैं।
इंसान को ज़मीन से गिरे हुए इंसान को उठाना, उसे खड़ा करना, उसको फिर से दौड़ाना, उसके लिए अगर आपकी शेर व शायरी काम आ जाती है
हम्म। जी।
तो लगता है कि कुछ कर।
अच्छा, आपको इतने साल हो गए एंकरिंग की फील्ड में, इतने सारे मंच से आपने बोला है, संचालित किया है, तो तब से लेकर आज तक जो एक एंकरिंग में बदलाव आया है, उसको आप कैसे देखती हैं? और कोई अच्छा बदलाव जो आपको लगा हो और अगर कोई बुरा बदलाव आपको लगा हो, तो क्या होगा वो?
एंकरिंग एक बहुत बड़ी विधा है।
जी।
लाखों करोड़ों रुपए खर्च होते हैं किसी भी इवेंट में, वो उसी दिन तक खर्च होते रहते हैं जब तक कि वो कार्यक्रम का शुभारंभ नहीं हो जाता है।
हम्म।
तब तक डेकोरेशन ये वो तीन झाम चलता रहता है, लेकिन उसके बाद जब कार्यक्रम स्टार्ट करने का टाइम होता है तो each and everything is depend upon anchor.
जी। हम्म।
मैं आपके आशीर्वाद से प्रधानमंत्री सर का और मुख्यमंत्री जी की और सारे लोगों की मैं करती हूँ संचालन, तो आपको तो पता ही है पूरी तरह से हेलीकॉप्टर के आने से लेके सारी सुख पूरी मेहनत होती है, मशक्क़त होती है।
हम्म। हम्म। हाँ।
उसके बाद पूरी जिम्मेदारी एक एंकर पे आ जाती है। प्रोग्राम कोई छोटा हो चाहे बड़ा हो, हॉल के अंदर हो हॉल के बाहर हो, तो इसके लिए सबसे बड़ी बात होती है एक संयम होता है
हम्म।
और आपको कहीं ना कहीं किसी भी ना किसी प्रकार की उस कड़ी से जुड़ना पड़ता है जिसको कहा जाता है ज्ञान।
हम्म। जी, बहुत ज़रूरी।
और वैसा ज्ञान नहीं 360 वाला,
हम्म।
चारों ओर की बातें आपके पास होनी चाहिए। और दूसरी बात प्रेजेंस ऑफ माइंड,
बिल्कुल।
और तीसरी चीज होती है इम्प्रोवाइजेशन।
हम्म।
इम्प्रोवाइजेशन और आपकी सोच, ये सब बातें जो होती हैं ये आपकी एंकरिंग में आपको मदद देती हैं।
हम्म।
क्योंकि ऑल ऑफ सडन, क्योंकि हर चीज़ फिक्स नहीं होती है।
हाँ।
99.9% प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं जिसमें कि आपके लिए पहले से सब कुछ फिक्स होता है, लेकिन कुछ सेकंड पहले, कुछ मिनट पहले ये होता है कि आपने जिसको बुलाया गया वो तो कोई आया ही नहीं, उसके स्थान पर कोई दूसरे चले आ रहे हैं, तो अब वो सामने से आ रहे हैं, ऑडियंस सामने बैठी हुई है, कार्यक्रम आपने शुरू कर दिया, तो इतना वक्त नहीं होता है कि आप जाके जो कार्यक्रम को ऑर्गेनाइज कर रहा है तो आप उनके पास जाएंगे, पूछेंगे कि आपका क्या, उनका क्या नाम है, क्या पद है, फिर उनको मुझे कहाँ मिनट टू मिनट में कहाँ मुझे ऐड करना है, मंच पे बैठाना है, नहीं बैठाना है, और फिर बैठाना भी है तो मुझे उनका वेलकम किससे करवाना है।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
और वेलकम भी करवा भी दिया, तो फिर क्या पता कार्यक्रम के बीच में उनसे बुलवाना भी है कि नहीं बुलवाना है।
हुँ।
चलिए बुलवा भी दिया, अब लास्ट में पता चला कि ऑनर हो रहे हैं, अवार्ड भी दिया जा रहा है, किसी को सम्मानित किया, तो उसमें उनको खड़ा भी करना है कि नहीं करना है, और उनको भी सम्मानित करवाना है कि नहीं करवाना है।
हाँ।
तो जैसी बहुत सारी बातें होती हैं, वो हमें जोड़ना पड़ता है, लेकिन ऑडियंस को नहीं पता चल पाता है कि किस समय किस समय कौन सी चीज़ आपने जोड़ दी।
हुँ। हाँ। क्या हो रहा है?
और टाइम भी इतना नहीं होता है कि आप कार्यक्रम छोड़ के आप ऑर्गेनाइजर के पास दौड़ के जाइए, उनसे नाम पूछिए, पता पूछिए, सारी बातें पूछिए, इतनी देर में तो कार्यक्रम निकल जाएगा।
हाँ। हुँ।
और फिर दूसरी बात, जो बड़े-बड़े कार्यक्रम होते हैं वो आप सभी जानते हैं, आप लोग मीडिया वाले हैं कि सोशल मीडिया के माध्यम से पूरी दुनिया में लाइव जा रहा होता है, तो वहाँ तो इतना वक्त होता ही नहीं है।
हाँ। देखती है, जी।
तो ये सब चीज़ें जो होती हैं अगर आपके पास हैं तो कार्यक्रम बहुत अच्छा भी होता है, क्योंकि देखिए कार्यक्रम तो बहुत सारे होते हैं, करने वाले बहुत सारे एंकर होते हैं, लेकिन ये हमारी जो ऑडियंस होती है ना, ये सबसे बड़ी निर्णायक होती है, ये जज होती है, ये एग्जामिनर होती है, इनके तो बहुत सारे नाम हैं, ये हॉल में बैठती नहीं है, ये नंबर दे रही होती हैं।
जी, बिल्कुल। हुँ।
तो अगर उनकी नज़रों में अगर आप खरे उतरते हैं तो आपने सही एंकरिंग कर दी है, अदरवाइज अपनी नज़र में तो कभी कोई गलत होता ही नहीं है।
हुँ, बात तो सही।
तो ये है। और दूसरी बात जो आपने पूछी है, एक महिला होने के साथ साथ एंकर होना, आज
हुँ। डिफरेंस डिफरेंस क्या देखा आपने? तब स की एंकरिंग में और आज के समय की एंकरिंग में?
यही मैं आपको बता रही हूँ।
जी।
देखिए, और एंकरिंग में डिफरेंस भी और एंकरिंग में किरदार भी, पुरुष और महिला का भी किरदार बहुत बड़ी बात होती है एंकरिंग में।
हुँ। जी।
लोगों का आपने भी सुना होगा, लोग भी यही कहते हैं कि अगर एंकरिंग करानी है ना तो थोड़े लटके झटके होने चाहिए, कपड़े थोड़े स्मार्ट ऐसे होने चाहिए, थोड़े छोटे कपड़े होने चाहिए, जिससे कि हमारी कॉर्पोरेट सिस्टम वगैरह के जो होते हैं प्रोग्राम्स होते हैं वो ज़्यादा सक्सेस होंगे और ऐसे होता है।
हुँ।
ये भी आपने बातें सुनी होंगी, सुनने में आती हैं भाई, हैं।
हुँ। जी, जी, बिल्कुल आती है।
तो यही वाली बात होती है। तो जैसा आपने कहा कि अंतर, तो मैं यही कहूँगी कि फिर वही वाली बात है कि अनीता को कुछ अलग करने की बात होती है।
हुँ।
तो मैंने अपने उसी वाली फॉर्म में कि मुझे कुछ अलग करना है, कुछ विधाएं अलग हैं, तो मैंने भी ये बात चीज़ का भी मैंने प्रण लिया कि नहीं अनीता सहगल, तुम पूरे आप अपने जो है सांस्कृतिक परिधान में मैं एंकरिंग करके लोगों को दिखाऊंगी और उस मुकाम पे पहुंच के दिखाऊंगी जहां पे लोगों की ये मिथ्या टूटेगी कि सिर्फ एंकरिंग छोटे कपड़ों में ही सक्सेस होती है।
हुँ। हुँ।
और आज आप कहीं से भी किसी से भी पता लगा लीजिए, पूरी इस पूरे और परिधान में साड़ी के, जिसको कि हम भारतीय परिवेश कहते हैं, उसे भारतीय संस्कृति की पूरी छवि होती है, सर से लेके पैर तक, आपके कान नाक गला बिंदी ये वो जो होता है एक पूरा पहन के, और मैं हर तरह के मंच का संचालन करती हूँ।
जी। जी।
और वो कार्यक्रम में कितने नंबर मिलते हैं वो आप जैसे लोग नीचे जानते हैं।
जी, बिल्कुल।
तो इसलिए मैं सबसे यही कहूँगी जिनको एंकरिंग का शौक है, आगे बढ़ना चाहते हैं, कपड़ों पे और फिजिकल चीज़ों पे ध्यान मत दीजिए, ध्यान दीजिए उन बातों पे जो आपके मन के तार को दूसरों के तार से जोड़ते हैं, क्योंकि जब तार अच्छे से जुड़े होते हैं तो वो चाहे सितार हो चाहे गिटार हो, तभी उसमें से आवाज़ निकलती है।
जी, बहुत बढ़िया।
तो आपको अगर अपनी ही धुन में दूसरों को गुनगुनाना है ना, तो आपको वही लय छोड़नी पड़ेगी और जो कि सामने वाले को मालूम हो।
हम्म। हम्म।
अदरवाइज आप कुछ गुनगुना रहे हैं, वो नहीं समझ पा रहा है, तो वो नहीं गाएगा आपका गाना।
जी, बिल्कुल।
तो ये चीज़ है। तो आज आपके आशीर्वाद से अनीता संचालन करती है और डिफरेंस बहुत है। सभ्यता, शालीनता, सहजता, सरलता, ये सब गुण हैं हमारी एंकरिंग के। तो मैं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अलग करने की तमन्ना अनीता को जो लोगों से अलग करती है, वही है एंकरिंग का गुण।
अच्छा, वैसे तो आप 35 विधाएं आपके पास हैं, अगर हम सबके बारे में पूछना चालू करेंगे तो पूरा दिन निकल जाएगा, लेकिन जो मेन विधा है आपकी एक्टिंग की, उसके बारे में कुछ बताइए हमें, कैसे शुरुआत हुई एक्टिंग में?
जी हाँ, ये अभिनय जो होता है ना, ये सबको याद रहता है।
हम्म। हाँ।
आप कितनी पढ़ाई लिखाई कर लीजिए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप अभिनय में अगर सशक्त हैं तो सब कोई आपको जानेगा। तो ये सफ़र मेरा बहुत ही प्यारा सफ़र था कि जैसे होता है ना, जैसे आपको मैंने बताया कि मुझे सब कुछ करने का मन करता है और हमेशा करता रहेगा।
हम्म। जी।
तो ऐसे ही था कि एक दिन ऐसे मैं पेपर देख रही थी, बहुत दिनों पहले की बात है, कई सालों की पहले की बात है, कि ये होता कि हाँ, अ, कार्यशाला निकल रही है भाई, एक्टिंग की वर्कशॉप हो रही है, ये है वो है, तो मैंने ले लिया। मैंने कहा बैठी होनी था, ये भी कर लो।
हम्म।
मैंने ज्वाइन कर लिया। फिर वहाँ पे जो है नाटक वगैरह सब सिखाए गए, सब कुछ जो है, और मंचन करने के लिए चार नाटक एक साथ तैयार करवाए गए भाई।
हम्म।
तो चार नाटक है। और आपको मैं बताना चाहूँगी सौम्या जी कि मुझे जिस दिन नाटक होने थे उसके तीन चार दिन तक भी मुझे कोई किरदार नहीं दिया गया था।
हम्म।
मैं अकेली बैठी रहती थी, बाकी लोग रिहर्सल करते थे, सब कुछ करते थे, जाते थे सुबह से लेकर शाम तक, बाकी काम होता था, लेकिन मुझे कोई किरदार नहीं दिया गया था।
हम्म।
तो फिर वही वाली बात है ना कि जैसे कि आपके साथ जितने लोग होते हैं वो खुश हो जाते हैं, तो बाकी सब लोग बड़े खुश कि अनीता को कुछ नहीं दिया गया ये, तो हम भी, मेरी आदत नहीं कुछ बोलने की, मैंने कुछ।
हाँ, हाँ। <laughs> हाँ। हम्म।
और फिर जिस दिन जैसे कि अब कल प्रोग्राम होना है, तो एक दो दिन पहले मुझे उन चारों नाटक में, चारों नाटक में मुझे मेन किरदार दिया गया।
वाह। हम्म।
अब आप सोचिए, मतलब एक साथ चार किरदार निभाने और एक साथ चारों नाटक होने, उसी चारों किरदार में अपने कॉस्ट्यूम बदलना, फिर जाना आना, मूड चेंज करना, डायलॉग याद करना, मतलब सब कुछ एक साथ होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप लोग सब उसको समझ सकते हैं।
तो वो दिन भी मुझे नहीं भूलेगा कि एक साथ मैंने चार नाटक किए थे, चार नाटक में चार किरदार किए थे, चारों की कॉस्ट्यूम मैंने बदली थी, चारों के डायलॉग्स मेरे थे, और सबको, सबने जब ऑडियंस ने जब नाटक देखा तो लोगों ने कहा कि नहीं, जो मेन किरदार था ये अनीता सहगल ही कर सकती है और कोई नहीं कर सकता और किसी के बस की नहीं है। बताइए, ये रिस्पॉन्स ऑडियंस से आया था। तो बस वो नाटक हुआ, फिर उसके बाद बहुत सारे काम किए, बहुत सारे नाटक वगैरह भी हुए, लेकिन धीरे धीरे होते होते क्या हुआ कि एक दिन ऐसे ही मेरे पास अभिनय के लिए कॉल आ गई कि अनीता जी वो फिल्म शूट हो रही है, उसमें एक छोटा सा रोल है, आप कर लीजिए।
हम्म।
भाई ठीक है, मैंने सुन लिया। घर में बात करी तो घर में कहा कि इतना छोटा सा रोल करोगे, कोई तुमको जानेगा नहीं, पहचानेगा नहीं, अपनी रेपुटेशन खराब होगी, लोग क्या कहेंगे, ये है।
हम्म।
होते ही ऑब्वियस सी बात है कि एक आम आदमी से बोलो तो कहेगा नहीं हम इतना हम थोड़े ना करेंगे।
हाँ। हम्म।
तो लेकिन वही वाली बात अनीता की जो सोच कि काम कोई छोटा या कोई बड़ा नहीं होता है, आप नहीं करोगे तो कोई दूसरा करेगा इस किरदार को, तो इसलिए अनीता सहगल तो भाई करेगी करेगी।
जी। हम्म। हम्म।
बस मैंने वो काम किया, उस किरदार को निभाया। अब वही है कि जब पिक्चर भले ना चले लेकिन आपका किरदार अगर सशक्त है तो आपको सब लोग जान जाते हैं। बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं। तो वही वाली बात है कि मैं अपना काम करके आ गई, कितने नंबर मिले ये ऑडियंस ने दिए, डायरेक्टर ने दिए, प्रोड्यूसर ने दिए। उसके बाद दूसरी फिल्म, तीसरी फिल्म, धीरे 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 होते होते ये हुआ कि एक तो आपके आशीर्वाद से मेरे पास लैंग्वेजेस भी हैं, हिंदी, उर्दू, अवधी, बुंदेलखंडी, भोजपुरी सब बोल लेती हूँ मैं।
हम्म। ओके।
तो मैंने हिंदी फिल्में भी करी, भोजपुरी भी बहुत सारी करी।
हम्म।
टॉप के हीरो से लेके जो सब छोटे छोटे सारे से सारे हीरो हीरो के साथ मेरी फिल्में हैं, वही हिंदी फिल्में भी हिंदी जगत में भी हैं, बहुत सारी हैं, सौ से ज़्यादा मेरी फिल्में हो गई हैं।
हम्म।
और इस समय आप सबके आशीर्वाद से बॉलीवुड में एक सशक्त अभिनेत्री के रूप में मैं जानी जाती हूँ।
जी।
फिल्मी दुनिया से जुड़े हुए बहुत सारे awards, one take actress, young achiever award जैसे तमाम सम्मान भी मिल चुके हैं।
hmm. जी।
साथ ही साथ मैं कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर भी हूँ, स्क्रिप्ट राइटर भी हूँ। तो इस सब चीज़ों को देखते हुए जो है आज ये सफ़र रुका नहीं है और कंटिन्यू हो रहा है। साथ ही साथ बहुत सारी मेरी एड मूवीज़ भी हैं, लघु फिल्म भी हैं, आप मूवीज़ पिक्चर वगैरह में हॉल में देख सकते हैं। और मैं वॉइस ओवर भी करती हूँ, जितनी भी डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह जो बनती हैं, जो भी है, जैसे बैंक वगैरह की हैं, एक सौ पचास साल हो जाते हैं विभिन्न जन डिपार्टमेंट्स की। तो ये है अनीता का एक चलता फिरता किरदार जिसको कि हम अभिनय कहते हैं।
हम्म।
और अभिनय की ये ज्योति अब रुकेगी नहीं, ना बुझेगी। खैर बुझेगी तो खैर किसी की नहीं, वो बात अलग है। मेहनत करना मेरा एक किरदार है अपनी ज़िंदगी का, बस चलते जाना है, चलते जाना है, चलते जाना है।
जी। Thank you so much Anita ji, आपसे मिल के, आपसे बातें करके आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा कि मुझे कितनी ज़्यादा इंस्पिरेशन मिली और मुझे कितना ज़्यादा अच्छा लगा। थैंक यू सो मच आज के लिए इतना।
और सौम्या जी, मैं आप सबके लिए, अपने सभी चाहने वालों के लिए बस ये कहना चाहूँगी कि अपनी दुआएं आशीर्वाद बस दिए रहिए और चलते चलते अपने सभी प्रदेशवासियों को मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि जब भी आपके पास ये शाम, ये कार्यक्रम पहुँचेगा, वो दिन में पहुँचे चाहे शाम को पहुँचे, लेकिन शाम के बाद रात, रात के बाद ही दिन आता है।
जी।
तो आंखों में खुशियाँ, लबों पे हंसी, आंखों में खुशियां, लबों पे हंसी, गम का कहीं नामो निशान न हो। आंखों में खुशियां, लबों पे हंसी, गम का कहीं नामो निशान न हो। और आप सबको मिले इस जहां की सारी खुशियां, उस खुशी की कभी शाम न हो।
बहुत खूब।
तो आप सभी इसी तरह से हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने जीवन के रास्ते पर आगे बढ़ते जाइए, लेकिन सच्चाई के साथ, पूरे शिद्दत के साथ, ऊपर वाले का साथ लीजिए और be positive and think positive, ये अनीता आपसे बार बार कहेगी। तो मुझे भी आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा और इसी तरह से यही होगा कि एक बार फिर से हम आपके साथ होंगे और आप एक बार फिर से अनीता से बहुत कुछ पूछेंगी।
जी, बहुत जल्दी। <laughs> Okay, thank you so much Anita ji.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नमस्ते, सादर प्रणाम, नमस्ते।
तो ये थी अनीता सहगल Vasundhara जी, जिनकी लाइफ किसी इंस्पिरेशन से कम नहीं है। इतनी व्यस्तता होने के बावजूद ये अपना हर काम बखूबी करती हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि इनकी मुलाकात जितनी मुझे अच्छी लगी, ये पॉडकास्ट आपको उतना ही अच्छा लगा होगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, जल्दी फिर मिलेंगे। नमस्कार।